Hello guys, welcome to your own channel share market with Ck. आज हम बात करेंगे कि कैसे पता करते हैं GAPUPOPENING होगी मार्केट की, कि गैप डाउन होगी, कि फ्लैट रहेगा मार्केट। ये सब सिनारियो कैसे हमको पता चलता है, कैसे लोग प्रेडिक्ट कर लेते हैं कि आज बता देते होंगे। आपने कई बार देखा होगा यूट्यूब चैनल्स पे, आपने टेलीग्राम चैनल्स पे देखा होगा कि आज फ्लैट रहेगा मार्केट, आज वॉलेटाइल रहेगा, आज GAPUPOPENING होगी, अब GAPDOWNOPENING होगी। तो वो पहले ही बता देते हैं आपको सारा कुछ कि किस टाइप का मार्केट रहेगा। और ज़्यादातर टाइम आप देखेंगे सेवेंटी परसेंट लगभग टाइम आपको ये सेम टाइम जो बोलते हैं वैसा ही होता हुआ दिखता होगा। गैप अप बोला तो गैप अप होता होगा, गैप डाउन बोला तो फ्लैट बोला तो फ्लैट रहता होगा। तो ये सब आप कैसे पता करें, आपको वो लोग कहाँ से जानकारी ला लेते हैं, आपको कैसे पता करना है, ये सब इसके बारे में बात करेंगे हम सारे इस वीडियो में। इससे पहले आगे जाएं, कृपया कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, जिससे हमें बहुत सारा मोटिवेशन मिल जाता है और ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो बनाने की प्रेरणा मिलती है। आइए बात करते हैं हम आगे। देखिए, गूगल में आपको सिर्फ क्या टाइप करना है, dow johns टाइप करना है। dow johns डालेंगे तो ये आपको इंडस्ट्रियल एवरेज का आपको ये चार्ट खुल जाएगा dow johns का। और उसमें देखिए ये आपको सिंपल ग्रोथ दिख रही होगी, ग्रोथ नहीं आपको नेगेटिविटी दिख रही होगी। बेरिश ट्रेंड में रहा ये 1.04 और ये देखिए लगातार ये आपको कंसोलिडेट होता रहा और लास्ट में जाके ये नेगेटिव में बंद हुआ। और ये मैंने कब देखा, ये मैंने देखा मॉर्निंग में एट फिफ्टी ए एम पर, एट फिफ्टी, एट फिफ्टी ए एम पर देखा, मार्केट जस्ट खुलने के पहले, जिससे मुझे ये अंदाज़ा लग गया कि किस टाइप का मार्केट रहेगा। अगर अपन सिंगापुर की बात करेंगे तो ये देखिए point zero point two four negative में रखा। नैस्डैक की तो ये पॉइंट सिक्स सेवन अपवर्ड रहा। ऐसे ही अगर अपन बात करेंगे सिंगापुर sgx Nifty, आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल जाना है गूगल में और टाइप करना है एस जी एक्स और NIFTY लिख देना है, ठीक है। आप जैसे ही sgx Nifty लिखेंगे तो आपके सामने ये चार्ट खुल जाएगा। और यहाँ पे देखिए इसमें भी आपको ट्रेंड देख लेना है कि किस टाइप का है। पॉइंट टू फोर परसेंट की गिरावट हुई है इस sgx Nifty में। तो इससे आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि जो एशियन मार्केट है वो भी नेगेटिव में है ज़्यादातर, ठीक है। और अगर अपन बात करेंगे कि अमेरिका के मार्केट की तो वो भी नेगेटिव में है। और एफ टी एस अगर हम बात करेंगे थोड़े और ग्लोबल इंडाइसेस चेक करने हैं आपको, तो ये देखिए ये लिस्ट रहती है सीधे, मनी कंट्रोल बहुत सारी जगह डली रहती है। आपको ये गूगल में टाइप करेंगे कि ये इंडेक्स की इन, ग्लोबल इंडेक्स सिनारियो तो आपको आ जाएगा। तो देखिए ये sgx Nifty सिंग आपको एशिया का पता चल जाएगा इससे, ये अमेरिका का पता चल जाएगा नैस्डैक से, यहाँ ब्रिटेन का पता चल जाएगा एफ टी एस ई से, ठीक है। ये टैक्स से आपको जर्मनी का पता चल जाएगा, ये जापान का पता चल जाएगा, तो है हांगकांग का। तो इससे क्या समझ में आ रहा है, dow johns आपने देखा ही है अमेरिका का। तो इससे ये समझ में आ रहा है कि देखिए ये यहाँ पे जो है पूरा बेरिश ट्रेंड है। तो आज का मार्केट अगर अपन बात करेंगे तो किस टाइप का होना चाहिए, बेरिश ट्रेंड में होना चाहिए या फिर थोड़ा बहुत फ्लैट रहेगा लेकिन नेगेटिव साइड फ्लैट रहेगा। तो बात करेंगे अपन आगे और इसमें क्या इम्पैक्ट कर सकता है, इसमें और आगे ये इम्पैक्ट कर सकता है। इन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स को देखेंगे अपन एक दिन पहले क्या सिनारियो था। तो देखिए जो एफ आई आर थे, फॉरेन इन्वेस्टर, फॉरेन इन्वेस्टर थे, उन्होंने नाइन ट्वेंटी नाइन करोड़ का सोल्ड किया है, मतलब सेलिंग की है, अपना पैसा वापस लिया है, जो अपन को शो करता है कि लोग खरीद बे खरीदारी की जगह अब बेचने के ट्रेंड में आ गए हैं। पहले बहुत दिनों से सिर्फ खरीदारी चल रही थी। देखिए जब मार्केट बहुत डाउन पे था, आपने देखा होगा सात हज़ार के आसपास था और आठ हज़ार के आसपास था, तो जो एफ आई एस थे बहुत पैसा निकाल रहे थे और ये रिकॉर्ड पैसा निकाल रहे थे, जिसको गवर्नमेंट ने भी करने के लिए बहुत सारे टैक्स में तब्दीली की थी। और ये देखिए बहुत सारा पैसा अब उनने फिर से मतलब बहुत दिनों के बाद पैसा निकाला है हज़ार करोड़ के आसपास। और जो डी I S हैं, मतलब डोमेस्टिक, मतलब ये अपने यहाँ के इंस्टीट्यूशन है, उनने ये खरीदा है पाँच सौ एक का। तो ये जो ये एक नेगेटिव न्यूज़ है कि एफ आई एस ने सोल्ड किया है, तो इसका भी इम्पैक्ट अपने आने वाले दिन में पड़ सकता है, इसका भी अपनी नेगेटिविटी का इम्पैक्ट पड़ सकता है opening मार्केट में। आगे हम बात करेंगे, देखिए ये अब opening हुई है अपने मार्केट की, कमोडिटी का मार्केट खुला है, ये देखिए फ्लैट है बिल्कुल, पॉइंट वन नाइन परसेंट का है। थोड़ी देर बाद ही जैसे ये नाइन पॉइंट नाइन, नौ बज के दो मिनट पे मैंने लिया था ये स्नैपशॉट, उसके बाद देखिए फिर स्क्रीनशॉट लेने के बाद ये इसके बाद नेगेटिविटी में चला गया था, नेगेटिव हो गया था दो या तीन मिनट के बाद ही। फिर उसके बाद ये अभी NIFTY अपना ये खुलने वाला था। अगर हम बात करेंगे, देखिए ये है नाइन नौ बज के नौ मिनट का सिनारियो। नौ बज के नौ मिनट पे क्या हुआ, ये नेगेटिव में चला गया और ये भी नेगेटिव में, मतलब मार्केट खुलते ही अपन ने जो अपन ने जो अंदाज़ा लगाया था कि नेगेटिव में खुलेगा आज, तो देखिए नेगेटिव में रहा और ये इसी के आसपास, अपन को ये भी पता है कि ये दिन भर में इसी के आसपास मंडराता रहेगा। तो देखिएगा दिन भर में भी ये ऐसे ही फ्लक्चुएट होता रहेगा ऊपर नीचे, वॉलेटिलिटी वॉलेटिलिटी ज़्यादा रहेगी क्योंकि आज एक्सपायरी का दिन है और इससे आपको ये सारा कुछ प्रिडिक्ट हो जाएगा कि कैसे क्या। अगर हम स्टॉक के बारे में हमको कोई इन्फॉर्मेशन पता करनी है तो वो भी हमें न्यूज़ बेस्ड करनी पड़ती है। बहुत सारे आपने देखे होंगे न्यूज़ आती है कि भाई जैसे आज ये न्यूज़ आई थी कि रैमको सिस्टम में जो विजय <clears throat> केडिया थे, जो विजय केडिया हैं, उन्होंने ये स्टैक्स खरीदे हुए थे, ठीक है। स्टैक्स खरीदने की न्यूज़ आई थी और उन्होंने 87 के रेट से खरीदे हुए थे। तो इससे ये मतलब हमें पता चलता है कि इसमें खासी कुछ पॉजिटिविटी आ गई थी, लोगों ने इसको अपने रडार में ले लिया था और इसको लोग भारी, जैसे ये जो विजय केडिया है ये बहुत ही पहुँचे हुए इन्वेस्टर हैं और इनकी जब ये आ, कैसे बोलेंगे, हाँ, जब ये अगर बाइंग करते हैं तो मार्केट भी इनके साथ बाइंग करना स्टार्ट कर देता है ज़्यादातर। तो इतना बड़ा स्टैक खरीदना किसी भी आ, किसी भी शेयर में पॉजिटिव माना जाता है। और इसके बाद देखिए क्या हुआ, इसके बाद आगे अपन देखेंगे, ये देखिए कल ये यहाँ पे उन्होंने ख़रीदा था, ख़रीदने के बाद ये चढ़ा था और उसके बाद देखिए ये शानदार लगभग 20% का उछाल आज के दिन आपको इसमें देखने मिला था। तो इतना बड़ा उछाल, ये सब आपको ग्रैब करना पड़ता है। न्यूज़ बेस्ड ये स्टॉक्स होते हैं, न्यूज़ आती है और आपको कुछ लोगों को पता होता है कि नेगेटिव इस, इसके मतलब नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा तो अपन सेलिंग करते हैं, पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ेगा तो अपन उसके हिसाब से करते हैं। आप प्री, प्री opening मार्केट में भी ट्रेड कर सकते हैं, चाहे तो आप अपना पहले से भी ट्रेड लगा सकते हैं, तो उसका बेनिफिट आपको मिल सकता है। इसीलिए आपको स्टडी करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लर्निंग के साथ अर्निंग करेंगे तो आपका बेनिफिट होगा, आपका ज्ञान बढ़ेगा, आपको ज़्यादा से ज़्यादा लर्न करेंगे, आपको ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपीरियंस होगा। हमेशा किसी के एडवाइस पे वर्क मत कीजिए, किसी के भरोसे मत रहिए, खुद का नॉलेज डेवलप कीजिए, जिससे आपको बहुत फ़ायदे होंगे। जैसे मैंने धीरे धीरे अपना नॉलेज डेवलप किया था, ठीक है, पहले मैं भी लोगों को फॉलो करता था, प्रॉब्लम्स होती थी, लेकिन फिर मैंने खुद की स्टडी करना स्टार्ट किया, खुद का नॉलेज डेवलप किया, जिससे आज मुझे ये सब इतना कुछ नॉलेज मिला हुआ है। आगे हम बात करेंगे, चलिए यहीं पे ख़त्म करते हैं। आगे जो है अपन लास्ट में जब ट्रेडिंग ख़त्म हो जाएगी, जो सेशन आउट हो जाएगा, साढ़े तीन बजे के बाद मिलते हैं। और हमारे चैनल के साथ बने रहिए, इसी टाइप से आपको अच्छी अच्छी न्यूज़ मिलती रहेंगी, अच्छे अच्छे वीडियोस के लिए हमारे साथ बने रहिए। अब एजुकेशनल वीडियोस पे मैंने वर्क करना स्टार्ट कर दिया है, आपके लिए अच्छे अच्छे एजुकेशनल वीडियोस लाऊंगा। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। Thank you for watching us. जय हिंद, जय भारत।